हेलो दोस्तों, हेलो दोस्तों, नमस्ते, आदाब और सत श्री अकाल। आपका दोस्त गौरव इस दोपहर की दम पर फिर से स्वागत करता है, जहां पर फिर से हमें किसी ने ललकारा है एक नई युद्ध के लिए, और वो युद्ध है ICAR mock test 10, जहां पर अभी तक हमने मॉक टेस्ट 9 लगा चुके हैं। मैं सबसे पहले आप सबको धन्यवाद करना चाहूंगा जो मेरे साथ कंसिस्टेंटली इस जंग में जुड़े रहे और फतेह प्राप्त करते रहे। तो एक बार फिर से योद्धाओं को बुला लो और कह दो फिर से भाई जंग छिड़ गई है, फिर से जीतना है हमें। तो एक बार मुझे आप बता दीजिए मेरी वॉइस आप तक आ रही है या नहीं। हाँ Bhavna good afternoon, Manisha good afternoon, Tejeshwar, Divya, army lover Radhe Radhe, Souvik good afternoon, Pratiksha good afternoon, सभी को राधे राधे गुड आफ्टरनून। क्योंकि स्वागत है आपका दोपहर की दम पर। दिखा देते हैं इस युद्ध में ना हम कम हैं ना हमारे धार वाले जवाब कम हैं। फटाफट से एक बार जुड़ जाइए। यहाँ पे दिव्या ने बता दिया है वॉइस आ रही है, ठीक है। किट्टू ठीक है, नमस्ते। आ, सूरज जय माता दी, ठीक है। चलिए आर्मी लवर ने भी बता दिया वॉइस आ रही है। तो हम अपने मोटिवेशनल कोट की तरफ बढ़ते हैं और मोटिवेशनल कोट है, कभी हार ना मानने की आदत ही एक दिन बड़ी जीत दिलाती है। लोग कहते हैं कि भाई तैयारी तो कर दी लेकिन बीच में रुकना नहीं। बिल्कुल सही है, बीच में अगर रुक गए तो फिर तो नहीं हो पाओगे सक्सेस। इसको आदत बना लो कि हार तो मानना ही नहीं है। और मेरे योद्धाओं, अपना तो क्या नारा ही यही है, अपना तो मोटो ही यही है क्या कि हम तो झुकेंगे ही नहीं, चाहे जो हो जाए तैयारी करके सिलेक्शन लेके ही जाएंगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो guys are you ready for this war? ये जो वॉर होने वाली है, क्या इसके लिए आप तैयार हो मेरे स्पार्टिकस? चलिए फटाफट से बताइए how is the जोश, फिर स्टार्ट करते हैं। यस प्रतीक्षा, झुकेंगे नहीं, यहां पर हम सिलेक्शन लेके रहेंगे चाहे फिर जमाना क्या कहे। ठीक है, यहां पे अंकित ने कह दिया तैयार है, प्रतीक्षा ने कह दिया यस, भावना, निधि सभी क्या गए। तो चलिए पहले प्रश्न पे बढ़ते हैं। कर दीजिए इस प्रश्न को धरोहर, जो कि है where is the Kandaleru dam located? Kandaleru बांध कहां स्थित है? केरला, तमिलनाडु, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश। देखते हैं सबसे पहले कौन जवाब देता है फटाफट से।
यहां पर अभी डीएमआर करें तमिलनाडु, शैलेश कर रहे हैं सी सर कर्नाटका, कुछ लोगों का आ रहा है केरला, कुछ लोगों का आ रहा है तमिलनाडु, कंफ्यूजन यहां पर बनी हुई है। तमिलनाडु, कर्नाटका, केरला तीनों आ चुके हैं ऑप्शन में। सिर्फ आंध्र प्रदेश ऑप्शन में आप लोगों ने नहीं कहा है, बाकी सारे लोगों ने ये तीनों ऑप्शन कह दिए हैं। यहां पर डीए किसी ने भी नहीं कहा है। चलिए देखते हैं कितने लोग। सौरभ ने कहा है कि सर नहीं, अगर कोई नहीं जा रहा है आंध्र प्रदेश के साथ तो मैं ही जाऊंगा, और आंध्र प्रदेश बिल्कुल सही है सौरभ, बहुत बढ़िया लगा कि अपने आप को पहचाना आपने, किसी को फॉलो नहीं किया। बिल्कुल, ये जो कांडेरू, जो अपना कांडलेरू डैम है, ये कौन सी नदी पे है? कांडलेरू नदी पर ही है। और ये कौन सी डिस्ट्रिक्ट में है? नेलोरे डिस्ट्रिक्ट। कौन से? नेलोरे डिस्ट्रिक्ट ऑफ आंध्र प्रदेश। कोई भी नहीं भूलेगा, ठीक है। यहां पर तभी मैं कहता हूं कि हम भेड़िए नहीं, हम शेर हैं, क्योंकि भेड़िए तो फॉलो करते हैं, शेर तो क्या करेगा, एक दमदार आंसर देगा। तो योद्धाओं तुम सब शेर हो, ठीक है, किसी को फॉलो नहीं करना है, अपने हिसाब से आंसर देना है और देखना है कि हम कितने पानी में हैं और युद्ध को फतेह कर रहे हैं या नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर यह रहा। Bauxite mines are abundantly found in which state? Bauxite खदानें बहुयात बहुतायत से किस राज्य में पाई जाती हैं? उड़ीसा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, गोवा। भैया इसको तो हम धरोहर कर ही देंगे, धाराशाही कर ही देंगे। सभी के आगे हैं उड़ीसा, प्रसन्नजीत, संजय, आर्मी लवर, रिम्पा, तस्वीर, कविता। अब मजा आ गया, देखकर लग रहा है कि अभी तो जोश है भाई, खत्म नहीं हुआ है। यहां पे करेक्ट भैया, गोवा कहां से आ जाएगा? गोवा में बॉक्साइट कहां से मिलने लगा? बिल्कुल गलत। उड़ीसा सही है, वेरी गुड। यहां पर देखिए बॉक्साइट किसका ओर है? अपन ने पढ़ा था एल्यूमिनियम का, बिल्कुल मत भूलिएगा, ठीक है। देखिए राजस्थान में आपको यूरेनियम मिल जाएगा, ठीक है, और क्या मिल जाएगा? कॉपर मिलेगा। खेतरी, खे, क्या बोलते हैं उसको? खेतरी प्लेस बोलते हैं, ठीक है, ये भी याद रखिएगा, कॉपर भी मिलेगा। मध्य प्रदेश में भी क्या मिलता है? लाइम, ठीक है, बॉक्साइट, सबसे ज्यादा लाइम मिलता है। चूना लगाते हैं भैया एमपी वाले, मतलब इसको याद करने का तरीका अपन कर सकते हैं। हाँ वेरी गुड प्रसन्नजीत, राजस्थान, ठीक है, बहुत बढ़िया, कॉपर मिलता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाँ हीरा पन्ना में मिलता है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर यह रहा, India's largest wetland areas is in, Bharat का सबसे बड़ा आर्द्र भूमि क्षेत्र में है Goa, Kerala, West Bengal, Andaman and Nicobar island. <laughs> ठीक है, यहां पर आ, अच्छा प्रिया कह रही है कटनी चूना नगरी। हाँ बिल्कुल, कटनी में चूना बिल्कुल निकलता है। यहां पर आ रहे हैं सभी के थ्री थ्री आ रहे हैं, मतलब वेस्ट बंगाल, वेस्ट बंगाल। कुछ लोग डी कह रहे हैं, मतलब अंडमान निकोबार। अरे दोस्तों यहाँ पे वेटलैंड की बात कर रहा है तो अंडमान निकोबार कैसे आ जाएगा? आपको पता है कि भैया डेल्टा कहां पे फॉर्म हो रहा है, सुंदरबन डेल्टा सबसे बड़ा है वेटलैंड, आपको याद रखना है। रामसर साइट से रिलेटेड है वेटलैंड, ठीक है। जो भी वेटलैंड होते हैं जिनकी संरक्षण की जाती है उसको रामसर साइट में डाल दिया जाता है। और ये डिसीजन तब लिया गया था जब मीटिंग हुई थी कहां पर, रामसर। रामसर कहां पर है? ईरान में है। कहां पर है? ईरान में। ये चीज याद रखेंगे। बताइए कितनी रामसर साइट है इंडिया में, फटाफट बताएंगे रामसर साइट इन इंडिया। ये भी कमेंट बॉक्स पे आप बताओगे। जब वीडियो ओवर हो जाएगा आपको कमेंट में आना है और वहां पे कमेंट करके जाना है। यहां पर लोगों ने आंसर देना स्टार्ट कर दिया है, 42, 46, 47, बट कोई नहीं, कमेंट पे देंगे। आगे बढ़ते हैं, लेकिन एक बार फटाफट से शेयर कर दो गाइस, क्योंकि जितने योद्धा जुड़ेंगे उतना ही ज्यादा मजा आएगा। अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर ये रहा। The first uranium mine of India, the Jaduguda mines is located in. Bharat की पहली यूरेनियम खदान जादूगुड़ा खदान में स्थित है। राजस्थान, झारखंड, बिहार, आसाम। विकल्प ने कहा सर झारखंड। बाकी देखते हैं किसका आ रहा है, सभी झारखंड दे रहे हैं। पिंकी, रौनक, विकल्प, पलक, शिवानी, सकीब, आर्मी लवर, प्रसन्नजीत, नहीं छोड़ा है, बिल्कुल करेक्ट आंसर है यहाँ पे झारखंड। भैया झारखंड की रा, राजधानी क्या है? रांची है या नहीं है? बिल्कुल है। यहां पर एक कौन सा छोटा नागपुर प्लेट्यू है कि नहीं है? बिल्कुल है, ये भी याद रखेंगे, खनिज के लिए बहुत फेमस है। फिर झारखंड का हमने एक डांस देखा था, फोक डांस। झारखंड के लोग क्या करते हैं? झूमते हैं। क्या करते हैं? झूमते हैं। तो भैया झूमर, क्या झूमर? झूमर में भी झा आ रहा है और झारखंड में भी झा आ रहा है, बिल्कुल याद रखेंगे, ठीक है। छाऊ, छाऊ उड़ीसा का है, छाऊ उड़ीसा का है, मत भूलिए दोस्तों, छाऊ उड़ीसा का है, ठीक है, कंफ्यूजन नहीं रखना है। यस, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर यह रहा, Which of these is not a kharif crop? इनमें से कौन खरीफ की फसल नहीं है? वीट, ग्राउंडनट, पैडी, मेज। यहां पे सौरभ ने कहा है सर ए, प्रसन्नजीत भी कह रहे हैं ए, आ, सबके वीट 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 आ गए। मिस्टर विराट, सौरभ, भावना, रिम्पा, किट्टू, किंग, शैलेश, रौनक, निधि, सूरज, बहुत बढ़िया। यहां पे करेक्ट आंसर होगा वीट। अब दोस्तों आपको यह बताना है कि खरीफ क्रॉप लगाई कब जाती है और हार्वेस्ट कब की जाती है, ये बताइए फटाफट से। अब जब आपने बता ही दिया कि भैया गेहूं है, तो गेहूं तो नहीं है खरीफ, तो इसका मतलब है इसको लगाया कब गया होगा, ठंड में लगाया गया होगा, और काटा कब गया होगा इसको गर्मियों में, मार्च अप्रैल, तो इसका टाइम तो आप आराम से बता सकते हो फिर। वेरी गुड रौनक, चरण, सभी के सही आ रहे हैं, बहुत बढ़िया। दिनेश, दिव्या, पलक, अंकित, रंजन, वेरी गुड। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर यह रहा, there are dash parallel ranges of the Himalayas. Himalaya के समांतर डैश पर्वत श्रृंखला है, थ्री टू फाइव फोर, फटाफट से बताएंगे। विकल्प ने कहा सर थ्री, शर्माना कह रहे हैं सर फोर, बाकी लोग क्या कह रहे हैं, विकल्प कह रहे हैं थ्री, अभय ने कहा है सर टू, शिवानी ने भी कहा है टू, हिमालय कह रहे हैं, हिमालयन, द हिमालयन शेफर्ड कह रहे हैं थ्री। अब भैया जब हिमालयन ने हिमालय का ही आंसर दे दिया तो गलत कैसे होगा? हिमालयन ने खुद कहा है कि सर थ्री होगा, तो very good, option number one is correct. Saurabh very good, Civil very good, Rimpa very good. अब देखिए कैसे है भैया, ये तीन पहाड़ी है, तीन पहाड़ में टूटी हुई है, उसको हम कहेंगे पैरेलल जाती है तीन, ठीक है। एक होती है क्या, ग्रेटर हिमालय, ठीक है, इसको बोलते हैं इनर हिमालय। क्या बोलते हैं? इनर हिमालय। इसी को क्या बोलते हैं अपन? हिमाद्री। क्या बोलते हैं? हिमाद्री, ठीक है। फिर बीच में होती है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं? हिमाचल। क्या बोलते हैं? हिमाचल, ठीक है, ये भी नहीं भूलेंगे। अब यहां पे जो ये है इसे बोलते हैं लेसर, ठीक है, या आउटर। क्या बोलते हैं? देखिए ऊपर थी भैया इनर, नीचे है आउटर। आउटर को क्या बोलते हैं? शिवालिक बोलते हैं। क्या बोलते हैं? शिवालिक। अब इसमें से देखिए कितने प्रश्न बनते हैं आपके। पहले पूछ लेगा इनर को क्या बोलते हैं, तो आपको याद रखना हिमाद्री बोलते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद आपको पूछेगा आउटर को क्या बोलते हैं, तो शिवालिक बोलते हैं। ग्रेटर को क्या बोलते हैं ये भी पूछ लेगा। और ये तो पूछा ही है कि कितने पैरेलल होते हैं, तो तीन होते हैं, ठीक है। आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ, लेकिन एक बार फटाफट से सारे योद्धा लाइक करेंगे और शेयर करेंगे, क्योंकि अभी युद्ध तो शुरू हुई है। चलिए यहां पे पूछ रहे हैं अजय कब क्लास स्टार्ट हुई है, तो अजय अभी आ, हमें कुछ ही समय हुए हैं, पंद्रह मिनट स्टार्ट किए हुए। आपको टाइमिंग याद रखनी है कि अपने क्लास की होती है टू टू थ्री दोपहर की दम पर। कहां पर? दोपहर की दम पर, जहां पर हम सारे क्वेश्चन को लगा रहे होते हैं आईसीआर के लिए। चलिए अगले प्रश्न पढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, लेकिन उससे पहले मैं बताना चाहूंगा testbook लेकर आया है one a pass to ace all exam, जहां पर आप जाकर साढ़े चार सौ से भी ज्यादा एग्जाम के टेस्ट सीरीज ले सकते हो, जहां पर आपको इकतीस हजार से भी ज्यादा मॉक और आप जैसे योद्धा जो पहले से तैयारी कर रहे हैं, साढ़े तेरह लाख योद्धा आपके लिए वहां पर वेट कर रहे हैं। फाइट करिए उनसे और देखिए कि आप किस पोजीशन पर खड़े हैं। कोड आप यूज कर सकते हो पास खरीदते वक्त, जो कि मेरा कोड है G A M P A S S, और इस कोड को यूज करते ही आपको 15% का डिस्काउंट मिल जाएगा। अब ये खरीदना कैसे है एक बार मैं वो बता देता हूं फटाफट से आपको। जल आपको जाना है गूगल पे, और गूगल पे सिर्फ गूगल पे आपको testbook पे किसी भी वीडियो पे चले जाइएगा। आप जैसे ही testbook के वीडियो पे जाओगे, डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे जाइए, वहां पर आपको एक टीचर लिंक मिलेगी, उस पे क्लिक करना है और आपके पास एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा, जहां पर आपको monthly testbook, yearly testbook, lifetime सारे के सारे यहां पर देखिए रेट मिल जाएंगे। हम अप्लाई करेंगे कूपन, और कूपन हमारा क्या है, G A M P A S S. अब देखिए जादू हो जाएगा। जादू क्या होगा, डिस्काउंटेड रेट आपके सामने आ गए। आप सोचिए इतने कम रेट में आपको यहां पे टेस्ट सीरीज लगाने को मिलेगी। सर्च कर सकते हो टेस्ट सीरीज, सिर्फ ICAR डालेंगे और सर्च करेंगे, जहां पर आपको टेस्ट सीरीज मिल जाएंगी फॉर ICAR exam. ठीक है, ये देखिए ICAR exam के आपको टेस्ट सीरीज मिल जाएंगी और आप अपनी तैयारी को पुख्ता कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ेंगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, और मैं पीपीटी सिलेक्ट कर लेता हूं, पेन सिलेक्ट कर लेता हूं, और अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर रहा ये, Pamban island is famous for the cultivation of which of the following. Pamba द्वीप निम्नलिखित में से किसकी खेती के लिए प्रसिद्ध है? कॉफी, राइस, वीट और क्लोव्स। फटाफट से बताइए। आ, लोगों ने कहा है शैलेश कह रहे हैं सर स्किप, यहां पे तो मुझे सांप काटने का डर लग रहा है। बाकी लोग कह रहे हैं D D cloves clove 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 आ रहे हैं। निधि ने कहा है सर डी, और भैया सांप हाजिर हो गया है यहां पर पहले ही। फन फ... देखिए बच के रहिए। कई लोग कॉफी कह रहे हैं, आर्मी लवर ने कॉफी कहा है। देखता हूं मैं कितने लोगों को ये सांप काटता है। यहां पे सही जवाब है क्लोव्स। क्या है? क्लोव्स। भैया बहुत से लोगों को काटा है इस सांप ने, बच के रहिए। और ये सांप कौन है जो कि एग्जाम में आपको देने वाला है 0.25 निगेटिव मार्क्स, इससे बच के रहना है हमें।
हाँ Priya hundred percent D, very good. हाँ निधि, चलिए बढ़िया है। जितने लोग करेक्ट जवाब दे रहे हो इसका मतलब आप सांप से बच रहे हो। सांप से बच रहे हो मतलब आप नेगेटिव मार्क्स से बच रहे हो। किससे बच रहे हो? नेगेटिव मार्क्स से। चलिए आगे बढ़ेंगे, बहुत बढ़िया। अगला प्रश्न, India is divided into physiographical region. Bharat को डैश भू आकृतिक क्षेत्रों में विभाजित किया गया है। छह, सात, चार और पांच। आ, सकीब पीडीएफ लिंक बोल रहे हैं, तो सकीब पीडीएफ के लिए आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ टेलीग्राम पे जाइए, वहां पे सर्च करिए Gaurav Maurya sir testbook, group को ज्वाइन कर लीजिए, वहां पर आपको सारी पीडीएफ मिल जाएंगी और आपको आपके फ्रेंड्स वहां पर हेल्प कर सकते हैं और भी चीजों के लिए। ठीक है, यहां पे सभी क्या आ रहे हैं सर? फाइव फाइव फाइव। भाई इतना कंफ्यूजन क्यों भाई? तीन आंसर यहां पे विकल्प ने कहा है सर सिक्स, हंड्रेड परसेंट। भावना ने कहा है सर सिक्स। ठीक है, तो यहां पे करेक्ट आंसर मैं सिक्स लगा देता हूं। अब देखिए हमें देखना होगा कि सिक्स डिवीजन कौन से हैं। तो भैया सिक्स डिवीजन हम देखते हैं। पहला तो हम माउंटेन से चलेंगे ऊपर से, तो हिमालयन माउंटेन पहला कौन आ गया? हिमालयन माउंटेन। ठीक है, दूसरे भैया कौन है? नीचे आ गए अपन थोड़ा सा, मतलब उत्तर प्लेन पे आ गए, तो नॉर्थ प्लेन। अब जब आप ऊपर से नीचे आए तो नॉर्थ प्लेन, नीचे वाला प्लेन रोएगा, तो भैया कौन सा प्लेन रोएगा? पेनिनसुलर। तो पेनिनसुलर प्लेन भी लिख लेते हैं। ठीक है, ये भी लिखेंगे। फिर अब भैया हम ऊपर भी कर लिए, नीचे भी कर लिए, किनारे किनारे कोस्टल वाले रोएंगे, तो भैया उन्होंने बोला कोस्टल प्लेन भी ले लो। कौन से ले लो? कोस्टल प्लेन ले लो। अब एक हो गया, जब हमने कोस्टल प्लेन ले लिया, अब कौन रोएगा? अब रोएगा कौन? हमारा डेजर्ट। कौन रोएगा? डेजर्ट रोएगा। ठीक है, बोलेगा हमें तो काउंट ही नहीं किया, तो हम डेजर्ट वाला भी ले लेते हैं। छठवां आपको बताना है कौन सा होगा। सिक्स्थ बताइए कौन सा होगा। चलिए जल्दी जल्दी फटाफट बताएंगे। सबको डसा है सांप ने। <laughs> बचना है भाई, सांप से बचना है। हाँ, यहां पर भावना नहीं, पूजा ने बताया है सर आइलैंड। अब भैया आपने इंडिया में सबको काउंट कर लिया, बोले हम पहाड़ों पर भी गए, नॉर्थ प्लेन पे भी गए, पेनिनसुलर पे भी गए, कोस्टल पे भी गए, डेजर्ट पे भी गए, लेकिन आइलैंड बोल रहा है क्या भैया हम भारत के ही तो पार्ट है, हमें भी तो गिन लो। तो अंडमान, पुडुचेरी, लक्षद्वीप, हमने कहा चलो आपको भी कर लेते हैं कंसीडर्ड। ठीक है, ये ऐसे याद रखते हैं। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। Tropical rain forest is characterised by उष्णकटिबंधीय वर्षा वन की विशेषता है absence of trees, least productivity, maximum biodiversity और मिनिमम डाइवर्सिटी।
सौरभ ने कहा है सर यहां पे सी होगा। रिम्पा ने भी कहा है थ्री, निधि कह रही है सी, आर्मी लवर कह रहे हैं नहीं सर ऑप्शन नंबर वन होगा। प्रतीक्षा कह रही है सर सी पे आग लगा दो। जब आग लगाना है तो आग फिर लगा ही देते हैं, आंसर को छोड़ेंगे नहीं। यहां पे करेक्ट आंसर होगा मैक्सिमम बायोडाइवर्सिटी। क्यों भैया? ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट है, जहां पे भैया फॉरेस्ट है और रेन की बात होगी तो वहां पे ज्यादा से ज्यादा डेवलप होंगी चीजें, मतलब बायोडाइवर्सिटी बढ़ेगी। भैया लीस्ट प्रोडक्टिविटी कैसे होगी? एब्सेंस ऑफ ट्रीज तो हो ही नहीं सकता, क्योंकि हम पहले ही बात कर रहे हैं किसकी, फॉरेस्ट की, और मिनिमम डाइवर्सिटी भी नहीं होगा। अगले प्रश्न पे बढ़ेंगे। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, लेकिन एक बार फटाफट से शेयर करिए और लाइक करिए। यहां पर अभी आप 170 हैं, लेकिन सिर्फ लाइक 78 है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है the plateau richest in mineral in India is. Bharat में खनिजों में सबसे समृद्ध पठार डैश है। छोटा नागपुर, मैसूर, डेक्कन प्लेट्यू और मालवा प्लेट्यू। प्रसन्नजीत ने कहा सर ए, सुशांत करें ए, सौरभ, प्रत्याप्रय, प्रिम्पा, मनीषा, अफसाना, बहुत बढ़िया यारो, बहुत बढ़िया। ऐसे ही योद्धाओं आंसर देना है। अभी हमने देखा था भैया छोटा नागपुर प्लेट्यू कहां पर है? झारखंड में है, नहीं भूलेंगे, ठीक है, ये याद रखना है आपको अभी। और बाकी डेक्कन प्लेट्यू जो है हमारे वो फिजियोग्राफिक का रीजन है, ठीक है। हाँ चलिए, यहां पर उज्जवल ने बिल्कुल सही कहा है कि सर झुकेंगे नहीं, बिल्कुल सही बात है, पढ़ाई करना है और हार नहीं मानना है। आगे बढ़ते हैं। In India greatest land area comes under which of the following categories. Bharat में सबसे बड़ा भूमि क्षेत्र निम्नलिखित में से किस श्रेणी में आता है? क्रॉपलैंड, फॉरेस्ट, पेस्चर्स और वेटलैंड। बताइए। निधि ने कहा है सर बी ऑप्शन फॉरेस्ट, कुछ लोग कह रहे हैं सर एग्रीकल्चर, हाँ यहां पर बी आ रहा है, कुछ लोगों का ए आ रहा है। देखिए गाइस यहां पे थोड़ा सा नहीं, वेटलैंड तो होगा ही नहीं, लेकिन यहां पर सांप मैं बिठाना चाहूंगा क्योंकि ये सच में किसी को डसने वाले हैं। हाँ क्रॉप क्रॉप भी आ रहे हैं बहुत से लोगों के। और यहां पर करेक्ट आंसर कविता जी आप बिल्कुल सही हैं, आर्मी लवर आप बिल्कुल सही हैं, ठीक है भैया। यहां पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा क्रॉपलैंड। बहुत से लोगों को सांप ने काटा है, बहुत से लोग को, बच के रहिए भैया। हाँ रौनक वेरी गुड, ए पे आग लगा दी हमने। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। Thorn forest are found in, कांटेदार वन डैश में पाए जाते हैं, कश्मीर, केरला, सिक्किम, राजस्थान। बताइए। यहां पर प्रसन्नजीत ने कहा है सर ए, मतलब नहीं, इस ए आ रहा है, यहां पर बताइए फटाफट से, लोगों क्या आ रहे हैं sir D D D D Rajasthan, कुछ लोगों ने कश्मीर कहा है, कश्मीर में कैसे हो सकता है गाइस? आपको पता है कांटेदार कह रहा है, और कांटेदार पेड़ कहां पे मिलेंगे हमें भैया? राजस्थान ही सूखा सूखा सा है, बाकी सब जगह तो अच्छी हरियाली है, कश्मीर में भी, केरला में भी और सिक्किम में भी। कश्मीर से कन्याकुमारी तक जाइए हरियाली मिलती है, लेकिन वहां पर एरिड फॉरेस्ट कहां पर है अपना? राजस्थान में, जहां पर आपको मिलेगा क्या? कैक्टस। बहुत बढ़िया एग्जाम्पल है, अगर आपको ये पता था तो आप आराम से आंसर को लगा सकते थे। वेरी गुड। यहाँ पे अफसाना, प्रतीक्षा, रिम्पा, सोनाली। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। The Congress split of 907, 1907 was due to, 1907 के कांग्रेस विभाजन का कारण क्या था? Muslim member of Indian National Congress joining All India Muslim League, methodology of struggle against British, difference in economy ideology to be taken up after independence, 1 and 2 only. यहां पे बहुत से लोग बोल रहे हैं सर डी, भैया वो वाली ट्रिक अब यहां पे काम नहीं आएगी कि ऑल ऑफ द अबव आपने लगा दिया तो आप कह रहे हो बोथ, यहां पर ये काम नहीं आएगा अभी के लिए फिलहाल, ठीक है ठीक है। यहां पे सी ऑप्शन आना स्टार्ट हो गया है सर, सी होगा, ओके। बी कुछ लोग बोल रहे हैं, ठीक है बी होगा बोल रहे हैं। यहां पे करेक्ट आंसर जो होगा भैया वो बी ही होगा। क्यों? आपने देखा था वहां पे दो दल बन गए थे, कौन से दल बन गए थे? नरम दल और गरम दल, ठीक है, ये याद रखेंगे। तो दोनों की मेथोडोलॉजी जो थी अलग अलग थी, एम सेम था बट आइडियोलॉजी अलग होने की वजह से वो स्प्लिट हो गए, कहने भैया हम तो अलग रहेंगे, ठीक है, हाँ वेरी गुड। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न, the British made India, the British made English in the medium of instruction of India in, अंग्रेजों ने डैश में भारत में अंग्रेजी को शिक्षा का माध्यम बनाया, 1835, 57, 55 और 33। देखते हैं कितने लोग सही जवाब देते हैं। शैलेश ने कहा है सर 35, सौरभ कह रहे 35, मनीषा ने भी कहा है। भाई सारे लोग सही दोगे, कुछ तो गलत दो, कुछ तो गलत दो, मैं कैसे बोलूंगा कि भाई गलत बोला है इन्होंने। ओए होए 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 होए, बहुत मजा आ गया, सही है। यहां पे 1835 होगा, जिस किसने लाया था भैया? मकोले जी ने। किसने? मकोले जी ने लाए थे। उस समय कौन थे अपने भैया गवर्नर, या फिर मैं कहूं वाइसराय, तो थे वो कौन? बेंटिक, ठीक है, तो ये भी याद रखना है आपको, विलियम बेंटिक थे।
बहुत बढ़िया, 1835, 55 नहीं होगा, 35 होगा। अच्छा, कुछ लोगों को सांप ने काटा है, ओके। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर यह रहा, Surya Sen was associated with which of the following? Surya Sen निम्नलिखित में से किससे संबंधित थे? अठारह सौ सत्तावन रिवोल्ट, मतलब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, bombing of the assembly in New Delhi, Kakori train robbery और चिटगोंग आर्मरी रेड। यहां पे सौरभ ने कहा है डी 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 आ रहा है, civil, Raunak, Shailesh, Pratiksha, AB de Villiers, de Villiers ji भी आ चुके हैं, बहुत बढ़िया। सोनाली, अंकित, प्रतीक्षा, ज्योति, बहुत बढ़िया। यहां पे करेक्ट आंसर होगा चिटगोंग आर्मरी रेड। अब मैं आपसे एक प्रश्न पूछूंगा कि भैया अठारह सौ सत्तावन में ये बताइए बिहार को किसने लीड किया? फटाफट बताएंगे कि बिहार को किसने लीड किया, अंग्रेजों की तरफ से नहीं भाई, इंडिया की तरफ से, अपनी तरफ से। हाँ, यहां पर एबी डिविलियर्स कह रहे हैं सर हम तो एक जन का नाम जानते हैं, कुंवर सिंह, लगा दीजिए टिक। बाकी लोग देखते हैं क्या कहते हैं। हलीम ने भी कहा है, रितुल ने भी कहा है, उज्जवल ठीक है, सिविल, सभी के आ गए आंसर, बहुत बढ़िया। यहां पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा कुंवर सिंह। क्या होगा? कुंवर सिंह। नाम याद रखना, क्वेश्चन पूछ सकता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ, लेकिन एक बार गाइस फटाफट से लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए, ठीक है। फटाफट से यहां पे 107 लाइक है, इसको 150 कर देते हैं। चलिए अगला प्रश्न, Home Rule League in the Bombay was form by, Bombay में होम रूल लीग का गठन किसके द्वारा किया गया था? नेहरू, एनी बेसेंट, तिलक और बरतियार। बहुत से लोग इसमें फंसेंगे, बहुत से लोग इसमें फंसेंगे, तो सांप भैया को बैठाना जरूरी है। लोगों ने फंस गए, फंस गए, बहुत से लोग फंस गए। यहां पर आ गए जवाब लोगों का। सतीश आप बिल्कुल, शैलेश आप बिल्कुल सही हैं। बाकी देखते हैं, प्रसन्नजीत आप भी सही हो। बहुत से लोग यहां पर फंस गए हैं। आ, हाँ अभी सही आ रहा है यहाँ पे। यहां पे करेक्ट आंसर जो होगा बी नहीं होगा। क्यों? क्योंकि यहां पे करेक्ट आंसर होगा तिलक। आपने सोचा एनी बेसेंट का नाम होम होम रूल लीग के साथ आता है इसलिए लगा दिया, लेकिन आपने क्वेश्चन पूरा नहीं पढ़ा कि भैया बॉम्बे की भी बात की गई है। बॉम्बे में तिलक जी ने किया था कब? अप्रैल 1916। कब? अप्रैल 1916। और सितंबर सितंबर 1916 में एनी बेसेंट ने मद्रास में किया था, ठीक है। किसके साथ किया था? वो भी तिलक जी के साथ किया था। तो जब मद्रास के बारे में पूछेगा तो हमें एनी बेसेंट लगाना है, बॉम्बे पूछेगा तो हमें तिलक जी लगाना है। तिलक जी को ही हम क्या कहते हैं, निकनेम में लोकमान्य। क्या कहते हैं? लोकमान्य कहते हैं। महाराष्ट्र में एक स्टेशन भी है लोकमान्य तिलक, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर यह रहा, Who is the founder of the Ghadar Party? Ghadar Party के संस्थापक कौन है? लाला लाजपत राय, लाला हरदयाल, भगत सिंह और कुंवर सिंह। फटाफट बताएंगे, फटाफट से। लोगों ने यहां कहा एबी डिविलियर्स ने सबसे पहले सिक्स मारा है, कहा है सर लाला हरदयाल होंगे। फिर आ रहा है मनीषा, निधि, प्रसन्नजीत, रितुल, सौरभ, शैलेश, आकाश, दिनेश, रौनक, बहुत बढ़िया। यहां पे करेक्ट जवाब जो होगा वो होगा लाला हरदयाल। अभी हमने देखा भैया कि यहां जो भगत सिंह सॉरी कुंवर सिंह थे, उन्होंने क्या किया था, अठारह में बिहार को लीड किया था, यह भी याद रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, Dash was the founder of Lodi dynasty. Dash Lodhi राजवंश का संस्थापक था। सुल्तान इब्राहिम, अलाउद्दीन लोधी, इब्राहिम लोधी और बहलोल लोधी। बताइए। सबसे पहले फिर से डिविलियर्स ने, फिर Saurabh, Prasanjit, Rimpa, Pratiksha, Civil, AB de Villiers, Akil, Civil, बहुत बढ़िया। अफसाना, यहां पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा बहलोल लोधी होगा। भैया फाउंडर जो थे वो तो बहलोल लोधी थे, लेकिन लास्ट कौन थे? वो इब्राहिम लोधी थे। आपको ये भी याद रखना है। अब कौन से ईयर में आए ये बताइए भैया, लोधी डायनेस्टी कौन से ईयर में आ गई? हाँ जल्दी जल्दी से बताएंगे यहां पर। हाँ लोगों के आना स्टार्ट हो गए हैं। मनीषा ने सही दिया है, ठीक है, रिम्पा वेरी गुड, बहुत बढ़िया, सौरभ बहुत बढ़िया। चलिए यहां पे आगे बढ़ेंगे। छाया आप बिल्कुल करेक्ट हो हंड्रेड परसेंट। यहां पे आगे बढ़ेंगे। Hamida Banu Begum was the mother of, Hamida Banu Begum dash की मां थी, एम्परर हुमायूं, जहांगीर, अकबर और बाबर। हाँ सत्यम आप सही हैं, यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है। इसमें आइए फटाफट से इस क्वेश्चन को करते हैं। लोगों ने कहा है सर अकबर, सुशांत ने कहा है, बाकी लोग सी कह रहे हैं, मतलब अच्छा सी ही अकबर ही है, ठीक है। कुछ लोग बी कह रहे हैं। अफसाना ने कहा है सर हुमायूं हंड्रेड परसेंट, पर अफसाना यहां पर थोड़ा सा सांप से बच के चलना चाहिए था आपको, करेक्ट आंसर क्योंकि अकबर होगा। अब अब कैसे याद करें हम मुगल को, तो मुगल एम्परर को याद करने का ट्रिक है भाजसा, बाबर, हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां और औरंगजेब, ठीक है, ऐसे याद रखेंगे। और जो अकबर जी की मां का नाम था वही था हमीदा बानू बेगम, तो भूलना नहीं है। जहांगीर सॉरी हुमायूं की ये वाइफ थी, कौन थी? वाइफ थी, ये याद रखेंगे। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर यह रहा। Nayanars were devotees of, Nayanar dash के भक्त थे, शिव जी के, विष्णु जी के, इंद्र जी के और अरियाकास के। यहां पर कुछ लोगों ने कहा है बी ऑप्शन, अंकित ने कहा है सर शिवा, रिम्पा कह रही है विष्णु। इसके लिए आ, सोनाली ने कहा सर हंड्रेड परसेंट शिवा। हमने ट्रिक भी देखी थी, आपको अगर याद हो तो। हाँ, एबीडी ने कहा sir six hundred percent Shiva Shiva Shiva. चलिए यहां पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा शिवा। हमने कैसे याद किया था, बात कर रहा है नैनार्स की, और शिव जी के पास नैन जो थे वो तो थ्री थे, एक सेंटर पे था जिसकी वजह से उनको नैनार का नाम दिया गया। ऐसे याद कर लेते कि भैया नैनार मतलब फिर शिव जी, ठीक है, जिनके एक एक्स्ट्रा नयन हो, ठीक है, ऐसे याद कर लेते हैं। हाँ चलिए आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर यह रहा। Who among the following was instrumental information of Bengal? निम्नलिखित में से बंगाल के गठन में किसकी महत्वपूर्ण भूमिका थी? अली वर्दी खान, मुर्शीद कुली खान, जॉब चर्नोक और आसफ जा। वेरी गुड प्रिया, अगर ट्रिक आपको याद थी तो ऐसे ही याद रखना है, क्योंकि जो डिस्कस हम कर रहे हैं अगर वो आपने याद रखा है, आपका एग्जाम ये जो ICAR है वो बहुत ही आसानी से निकल जाएगा, क्योंकि हम एक क्वेश्चन को भी नहीं छोड़ने वाले हैं। यहां पे मुर्शीद मुर्शीद आ गया हंड्रेड परसेंट, पलक, अक्की, अभिजीत, आर्मी लवर, बहुत बढ़िया, सभी लोग के आ गए। हमने तो सांप बिठाया था कि भैया काटेगा, लेकिन लोगों ने सांप को ही डस लिया। कितने गंदे लोग हैं कि बेचारे सांप को ही डस लिया। हाँ, हम इतने गंदे लोग हैं कि सांप को भी नहीं छोड़ रहे हैं, वो उसको भी डस ले रहे हैं। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर यह रहा। Dash were the court poet of Harshavardhana. Dash Harshavardhana के दरबारी कवि थे बिल्हाना, जयदेव, चांद बरदाई और यहां पे बाणभट्ट।
जल्दी जल्दी बताएंगे। सौरभ ने कहा है सर डी ऑप्शन, शैलेश कह रहे हैं सर डी, मतलब सारे लोग बाण भट्ट को नहीं छोड़ने वाले हैं, तो बाण भट्ट को हम तीर मार दें, इसका मतलब हाँ तीर मार देते हैं, बाण भट्ट को बोलते हैं। हाँ अफसाना वेरी गुड, 100% बाण भट्ट होंगे। क्यों? क्योंकि हमने तो कई बार पढ़ा है कि बाण भट्ट की बुक का नाम ही है हर्षचरिता। क्या है? हर्षचरिता, जिसमें उन्होंने हर्षवर्धन का वर्णन किया है। किसका वर्णन किया भैया? हर्षवर्धन जी का वर्णन किया है। तो हम कैसे बोलेंगे? अब बताइए बरदाई जी जो थे इन्होंने कौन सी बुक लिखी है, बताइए जल्दी से बताएंगे, बरदाई ने कौन सी बुक लिखी है? हाँ बाण भट्ट बिल्कुल सही है यहां पर। आ, पृथ्वीराज रासो आ गया, एबी डिविलियर्स बहुत बढ़िया, प्रसन्नजीत, मुझे उम्मीद रहती है कि मेरे दोस्त यहां पर बिल्कुल खड़े होंगे आंसर देने के लिए, बहुत बढ़िया। यहां पर पृथ्वीराज रासो बिल्कुल नहीं भूलेंगे, जहां पर पृथ्वीराज की भैया लव स्टोरी मेंशन्ड है। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। अगला प्रश्न, हमें क्या किसी की लव स्टोरी में टांग अड़ाना, आगे बढ़ते हैं। Malik Kafur was general of, Malik Kafur का डैश का जनरल था, फिरोज शाह तुगलक, चंद्रगुप्त मौर्य, बिंबिसार और अलाउद्दीन खिलजी। यहां पर आ रहा है सर डी लगा दो, अलाउद्दीन खिलजी। खिलजी अफसाना ने भी कहा सर खिलजी 100%। यहां पे Sushant, Civil, Abhijeet, Harshita, army lover, Saurabh, Pratiksha, Afsana, Rimpa, बहुत बढ़िया। यहां पे करेक्ट होगा अलाउद्दीन खिलजी। भैया खिलजी तो खिल, खिलजी डायनेस्टी या खलजी डायनेस्टी से थे, डायरेक्टली आप नाम देख के पहचान सकते हैं। अला देखिए मलिक कफूर जो थे वो कहां के थे, बताइए कहां के थे, ये कौन से देश से आए थे, ये बताना है आपको। और इनको क्या कहा जाता था? हजार दिनार। ठीक है, क्या कहा जाता था? हजार दिनार। क्यों कहा जाता था भैया? इनको भेजा गया था डेक्कन में। कहां भेजा गया था? डेक्कन में। भैया सारे राजाओं को धरो मतलब धाराशाही करते हुए ये आगे बढ़ते गए, जहां पर अलाउद्दीन ने इनको इनाम में दिया हजार दिनार। क्या दिए थे? हजार दिनार दिए, और उसी दिन से इनका नाम हो गया हजार दिनार। वेरी गुड, सभी के आ गए हैं। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। <laughs> ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। Which male, uh, Mela fair be listed in the UNESCO list of intangible culture heritage? UNESCO की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत की सूची में कौन सा मेला सूचीबद्ध किया जाना है? कुंभ मेला, गंगा सागर मेला, जगन्नाथ और पुष्कर।
लोग कह रहे हैं, कुछ लोग पुष्कर कह रहे हैं, कुछ लोग कुंभ मेला कह रहे हैं। यहां पर देखते हैं किसका सही है। अफसाना कह रही सर हंड्रेड परसेंट कुंभ, मुझसे कोई भी लड़ेगा तो हम तो नहीं छोड़ने वाले। कुंभ मतलब कुंभ, सारे लोग कह रहे हैं, कुछ डी भी कह रहे हैं, लेकिन देखते हैं किसका सही है। यहां पे करेक्ट आंसर होगा कुंभ मेला। अब इसको क्यों दिया जा रहा है भैया? सैटेलाइट से ये मेला तक दिखता है। जब मेला लगता है ना तो अपना सैटेलाइट जो है वो ऊपर से इस मेले को भी देख पा रहा होता है, मतलब इतना बड़ा मेला होता है। अब कुंभ मेला कहां लगते हैं भैया? चार जगह लगते हैं। कहां पर लगते हैं? चार जगह। एक तो हमें पता है प्रयागराज, मतलब इलाहाबाद का नाम बदल दिया गया है तो प्रयागराज। एक जगह लगता है उज्जैन में, ठीक है, ये भी लिख लेते हैं। एक तो लगता है नासिक में, ठीक है, और एक लगता है हरिद्वार में। अब भैया चार जगह तो लग गया। नदियों के नाम याद रखिएगा, कौन कौन से नदी के किनारे होते हैं। जब प्रयागराज में होता है तो गंगा नदी के किनारे, उज्जैन में होता है तो शिप्रा नदी के किनारे, नासिक में होता है तो गोदावरी नदी के किनारे, हरिद्वार में होता है तो बताइए कौन सी नदी के किनारे, बताइए कौन सी नदी के किनारे हरिद्वार में जब लगता है तो। कमेंट बॉक्स में फिल कर देंगे सारे के सारे लोग। आगे बढ़ते हैं, यस आगे बढ़ेंगे। अगला प्रश्न, the language used in the Upanishad is, उपनिषदों में प्रयुक्त भाषा डैश है, पाली, ब्राह्मी, संस्कृत और प्राकृत। वाह, सभी के आंसर सही आ गए हैं, ठीक है, इसको अपन कमेंट बॉक्स में भी फिल करेंगे। चलिए, इसका लोगों ने कहा है ब्राह्मी, कुछ कह रहे हैं यहाँ पे प्रियंका सागर कह रहे हैं ब्राह्मी, कुछ लोग कह रहे हैं पाली, कुछ लोग कह रहे हैं संस्कृत। अब मैं आपको बता दूं कि कंफ्यूज मत होइए, यहां पे बात की गई है उपनिषद की, तो एकदम क्लियर होना चाहिए कि आपका आंसर क्या होगा। सी सी ऑप्शन आ रहा है, मतलब संस्कृत, संस्कृत सही है दोस्तों, मेरे यारो दोस्तों, मेरे योद्धाओं, आप बिल्कुल सही हो, संस्कृत करेक्ट आंसर होगा। कितनी उपनिषद थी भैया? 108। नहीं भूलेंगे काउंट, क्या नहीं भूलेंगे काउंट? तो बिल्कुल नहीं भूलेंगे, 108। अब मुंडको उपनिषद भी है, 108 उपनिषदों में से एक उपनिषद है मुंडका उपनिषद। क्या है? मुंडका उपनिषद। इसका नाम क्यों बता रहे हैं? क्योंकि हमने जो लिया है सत्यमेव जयते, क्या सत्यमेव जयते, ये यहीं से लिया है, तो ये याद रखना है, ठीक है। अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, लेकिन देखिए यहां पर अभी हम 240 लोग हैं, लेकिन सिर्फ लाइक 159, इसको फटाफट से 200 कर लेते हैं। हाँ, मुंडका उपनिषद से लिया गया है प्रिया, वेरी गुड। रिम्पा 108 उपनिषद है। आगे बढ़ते हैं। The Gol Gumbaz having the second largest dome in the world is located in, विश्व में दूसरा सबसे बड़ा गुंबद वाला गोल गुंबद डैश में स्थित है, गोलकंडा, गुलबर्गा, बेरार और विजयपुरा।
सौरभ ने कहा है सर ए गोलकोंडा। अफसाना कंफ्यूज है यहां पर ए के साथ। अंकित कह रहे हैं कि विजयपुरा, ओके। एबी डिविलियर्स ने कहा है सर विजयपुरा। सांप को बिठाना चाहिए, मतलब मुझे, हाँ सांप को बिठाना चाहिए, क्योंकि यहां पर दो ऑप्शन में लोग कंफ्यूज हो रहे हैं, विजयपुरा और गोलकोंडा। बहुत से लोगों का आंसर गोलकोंडा आ रहा है, ठीक है। सांप देखिए बहुत खतरनाक है, नहीं छोड़ेगा। और यहां पे करेक्ट आंसर है विजयपुरा। बहुत बढ़िया AB de Villiers. Saurabh very good, D सही है, ए नहीं है यहां पर। यहां पर कुना नहीं, इरफान ने भी सही दिया है जवाब, बहुत बढ़िया। D is the correct answer. Priyanka Rimpa very good. आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। In which in which Indian state is the Hornbill Hornbill festival celebrated? Hornbill त्योहार किस भारतीय राज्य में मनाया जाता है? नागालैंड, मणिपुर, सिक्किम, आसाम। फटाफट से बताएंगे। लोग कह रहे हैं सर ए ए ऑप्शन आ गया है, ए ए ऑप्शन आ गया है। कुछ लोग मणिपुर भी कह रहे हैं। यहां पे तो मैं सांप नहीं बिठाऊंगा दोस्तों, क्योंकि सारे के सारे योद्धा ने इस क्वेश्चन को तो छल्ली छल्ली कर दिया है। यहां पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा नागालैंड। क्या होगा? नागालैंड। अब नागालैंड की कैपिटल क्या है? कोहिमा है। क्या है? कोहिमा है, ठीक है। मणिपुर की क्या है भैया बताइए? इम्फाल है। क्या है? इम्फाल है। सिक्किम की क्या है? गैंगटॉक है। क्या है? गैंगटॉक है। आसाम की क्या है? गुवाहाटी मत बोलिए, दिसपुर है। क्या है? दिसपुर है। चलिए आगे बढ़ेंगे। हाँ बहुत बढ़िया, वेरी गुड। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, dash is martial art form of Manipur. Dash Manipur का एक मार्शल आर्ट रूप है। बगोरुम्बा, राउफ, थांगता और बिहू। बड़े आसानी आसान क्वेश्चन दे दिया इन्होंने। ऐसे ऑप्शन देके कौन देता है यार क्वेश्चन? योद्धाओं मत छोड़ो इसको। सौरभ ने कहा है सर सी। आ, बाकी लोग क्या कह रहे हैं? आरती ने भी कहा है सी, थांगता, आरती, शुभांगी, सोनाली, दीपिका, बाप रे सभी के सही है। दीदी जी, राजेश, यहां पर थांगता जो होगा वो होगा मार्शल आर्ट फॉर्म। कह रहे हैं राउफ, राउफ कहां भैया मार्शल आर्ट फॉर्म है? बिल्कुल गलत बोला। बिहू रखा है ऑप्शन में, ये भी नहीं होता है। बगुरुम्बा भी नहीं होता है। एक ही ऑप्शन दिया मार्शल आर्ट फॉर्म का, तो हम तो बिना जाने भी इसको लगा देते अगर हमें इसके बारे में पता है तो। वेरी गुड। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, लेकिन एक बार फटाफट से शेयर कर दीजिए क्योंकि अब मजा आ रहा है, योद्धा कंफ्यूज भी हो रहे हैं। लेकिन एक चीज माननी पड़ेगी, आपका जवाब जो है वो बिल्कुल शार्प आता है। शार्प मतलब क्वेश्चन आया और विथ कॉन्फिडेंस आता है।
चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, which is the most popular folk dance of Assam? Assam का सबसे लोकप्रिय लोक नृत्य कौन सा है? राउत, बगुरुम्बा, रागिनी और माच, या इसको मंच भी बोलते हैं। जल्दी बताइए। अभी पिछले क्वेश्चन में मैंने एक ऑप्शन के बारे में डिस्कस नहीं किया, जस्ट बिकॉज क्योंकि मुझे इधर पे करना है। हाँ, यहां पे अंकित ने सही जवाब दिया है, सभी लोग के सही जवाब आ रहे हैं। मंच नहीं है भैया, मंच तो एमपी का है। कहां का है? एमपी का है, तो इसको मत भूलिए। हाँ, यहाँ पे सही जवाब आ रहा है बी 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 ऑप्शन। और भैया यहाँ पे सांप ने डसा तो है, कितने लोगों को सांप ने डसा है? बड़ा जहरीला सांप है भैया, बड़ा जहरीला। करेक्ट आंसर है बगुरुम्बा। ठीक है, अब आप इंतजार कर रहे थे कि सर आप बीहू जैसा डांस लिख देते तो इजी होता, क्योंकि आसाम की बात की है। अब बीहू तो लिखा नहीं, उन्होंने ये दे दिया, मंच एमपी का है, इसमें कंफ्यूज हो गए आप। हाँ चलिए, very good AB de Villiers, Raut Chhattisgarh, बहुत बढ़िया। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, Ottam Thullal is a dance associated with the state of. Ottam Thullal एक नृत्य है जो किस राज्य से संबंधित है? केरला, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, मणिपुर। उस दिन हमने क्वेश्चन सेम किया, ओट्टम थुल्लल कहां से है, तो उसमें ऑप्शन क्या था? नॉर्थ, साउथ, ईस्ट, वेस्ट करके दिया था। हमने तो लगा दिया था उस टाइम पे साउथ। भैया सारे के सारे साउथ दे दिए, सिर्फ एक को छोड़ के सारे के सारे साउथ ऑप्शन है। बताइए कौन सा है? एबी डिविलियर्स कह रहे हैं सर केरला हंड्रेड परसेंट, कुछ लोग तमिलनाडु कह रहे हैं, विराट तमिलनाडु कह रहे हैं, प्रतीक्षा बोल रहे हैं सर आग लगा दो केरला में, लेकिन शुभांगी कह रही तमिलनाडु में। भैया हम केरला में आग लगाएंगे। कहां पे लगाएंगे? केरला में। Kerala is the correct answer. ठीक है छाया वेरी गुड। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। यहां पर देखिए 194 लाइक हो चुके हैं, इसको फटाफट से 200 कर देते हैं, मजा आ जाएगा। हाँ चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न ये रहा, Dhimsa is a tribal dance form which Indian state? Dhimsa किस भारतीय राज्य का एक आदिवासी नृत्य है? आंध्र प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश और अरुणाचल प्रदेश। यहां पे प्रसन्नजीत बोल रही हैं बी ऑप्शन मतलब हिमाचल प्रदेश, कुछ कह रहे हैं एमपी, कुछ कह रहे हैं एचपी, एचपी, यूपी नहीं था ऑप्शन में, नहीं तो यूपी भी कह देते। ऐसा क्या, सारे एचपी एचपी आ रहा है। और यहां पे करेक्ट आंसर जो है वो है एपी, आंध्र प्रदेश। क्या है? आंध्र प्रदेश है धिमसा फेस्ट। हाँ बिल्कुल एबी डिविलियर्स आप बिल्कुल सही हो, प्रसन्नजीत आप बिल्कुल सही हैं यहां पर।
ठीक है, ये सही है, ठीक है, और कंफ्यूज नहीं होना है। मध्य प्रदेश में देखिए आपको कौन सी ट्राइब मिलती है, हमने पहले भी डिस्कस किया था, गोंड, भील, बैगा, ये सारे ट्राइब्स वहां पे मिलते हैं। फिर एक ट्राइब हमने डिस्कस किया था भूतिया, कहां पर रहते हैं भूतिया? पहाड़ों पर रहते हैं, मतलब ये उत्तराखंड, हिमाचल और सिक्किम की तरफ आपको मिल जाएंगे। वैसे ये तिब्बत के होते हैं, भूत सारे तिब्बत में हैं, चाइना में हैं, हाँ वहां से वायरस आ गया, ऐसा क्या। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है grey revolution is related to, grey क्रांति डैश से संबंधित है। अभी तक हमने देखिए ज्योग्राफी ओवर किया है, ठीक है, ज्योग्राफी के क्वेश्चंस ओवर किए, हिस्ट्री के क्वेश्चन ओवर किए, फिर आपने कल्चरल के क्वेश्चन पिक किए जहां पर फेस्टिवल फेयर आए। अब आपके आ गए यहां पर, यहां पर आएगा इको, ठीक है, फिर एग्रीकल्चर मतलब आईसीएआर के क्वेश्चंस भी होंगे और कुछ करंट अफेयर के। लोगों ने कहा sir fertiliser fertiliser fertiliser, correct answer होगा फर्टिलाइजर। कुछ लोग कह रहे हैं लेदर, लेदर नहीं है। लेदर कौन से रेवोल्यूशन से था? ब्राउन रेवोल्यूशन से था। कौन से? ब्राउन रेवोल्यूशन, ठीक है, ये याद रखेंगे, ठीक है। फिर राउंड रेवोल्यूशन किससे था? पोटैटो से था। किससे था? पोटैटो से था, ये भी याद रखेंगे। हाँ बहुत बढ़िया, लेदर ब्राउन था। आगे बढ़ेंगे, हाँ ब्लैक, ब्लैक बिल्कुल ब्लैक पेट्रोलियम से था। किससे था? ब्लैक पेट्रोलियम से, ये भी याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, लेकिन एक बार फटाफट से गाइस शेयर कर दो, और क्योंकि अभी आईसीएआर के क्वेश्चन आने बाकी हैं जो एकदम स्पेसिफिकली आईसीएआर के ऊपर ही है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न के ऊपर। In which year Bombay stock exchange established? Economy में घुस चुके हैं। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की स्थापना किस वर्ष हुई थी? उन्नीस सौ सैंतालीस, अठारह सौ सत्तावन, सॉरी पचपन, सॉरी उन्नीस सौ सैंतालीस, अठारह सौ पचहत्तर, उन्नीस सौ बीस, उन्नीस सौ साठ। बताइए। लोगों ने कहा है पचहत्तर, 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 कुछ लोग नब्बे भी कह रहे हैं, लेकिन यहां पर बहुत से लोग जो हैं वो बिल्कुल देखिए सांप आ चुका है, लेकिन मुझे लगता है मेरे योद्धाओं ने इस सांप को मारा है, क्योंकि बहुत से लोगों का आंसर सही है 1875। बहुत बढ़िया दोस्तों, मतलब यहां पर निगेटिव के चांस लग रहे थे और इस 0.25 को आपने कहा भैया टाटा बाय बाय, मुझे मेरा पॉजिटिव नंबर एक पूरा का पूरा चाहिए है, मैं तुम्हें पॉइंट वन भी नहीं दूंगा, पॉइंट जीरो जीरो वन भी नहीं दूंगा। बहुत बढ़िया, आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। Dash was conceived on the principle of one nation one tax and one market. Dash की कल्पना एक राष्ट्र एक कर और एक बाजार के सिद्धांत पर की गई थी। ATM card, goods and services tax, demonetisation, salaries of defence personnel. लोगों ने कहा है sir C C GST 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 आ गया है। Prasanjit, Rimpa, Virendra, army lover, Saurabh, civil, Shivani, शैलेश, अंकित, बहुत बढ़िया। यहां पे करेक्ट आंसर होगा जीएसटी, मतलब गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स। कब भैया लगी? एक जुलाई, ठीक है। ये वाली मिर्ची कब आई? एक जुलाई। ईयर आप बताएंगे कि ऐसी मिर्ची हमें कब लगी, फटाफट से बताएंगे। हाँ हाँ दो हज़ार सत्रह, बहुत बढ़िया, 2017। और ये किससे आई? 101 अमेंडमेंट से आई, ये भी याद रखेंगे, ठीक है, बिल्कुल सही। Prasannajeet very good, Rimpa, Pratiksha, Harshit, Priya, Nidhi, Anshul, Nitin. चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, लेकिन एक बार फटाफट से लाइक करिए, शेयर करिए, क्योंकि अब हम करीब पहुंच रहे हैं अपने उस क्वेश्चन की तरफ जिसका इंतजार रहता है। Gujarat is the largest resource of dash in India. Bharat में गुजरात डैश का सबसे बड़ा संसाधक है, मिल्क, शुगर केन, कॉफी और टी। यहां पे लोगों ने कहा है सर अभी मिल्क आया है एबी डिविलियर्स का, पलक का आया है, राशि का आया है, आर्मी लवर शैलेश। अमूल दूध पीता है इंडिया, भूलेगा नहीं, क्योंकि मिल्क भैया, मिल्क जो है वो क्या है, बिल्कुल करेक्ट आंसर है। हमने देखा था कि ये one of the largest milk producing country है। क्या है? इंडिया जो है one of the largest milk producing country है, तो भूलना नहीं है। और हमने देखा था शुगर, यहां पे मैं शुगर केन की बात नहीं कर रहा हूं, शुगर की वो है ब्राजील भैया, इनको नहीं बोलेंगे, ठीक है। हमारे इंडिया में शुगर केन सबसे ज्यादा कहां होती है? तो भैया मीठे लोग, बहुत अच्छे लोग, बड़े प्यार से बात करने वाले, उत्तर प्रदेश वाले लोग जो कि नौटंकी डांस करते हैं, रासलीला डांस करते हैं और कथक डांस करते हैं, ठीक है, बहुत बढ़िया। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, the global gender gap index is published by. Global gender gap index किसके द्वारा प्रकाशित किया जाता है? UN women, United Nation Development Programme, World Bank, World Economic Forum. हमने अभी कुछ दिन पहले ही पढ़ा था कि ग्लोबल जेंडर में हमारी रैंक क्या है, अभी वो भी मैं पूछूंगा आपसे। यहां पर लोग कह रहे हैं सर ऑप्शन नंबर बी, क्यों लग रहा है आपको ऑप्शन नंबर बी? मैं वो भी बताऊंगा, कंफ्यूजन में है बहुत से लोग, यहां पे मैं सांप बिठाना चाहूंगा। हाँ, यहां पे डी ऑप्शन कहा है सौरभ ने, ठीक है, डी होगा, डी होगा। सौरभ चीख चीख के कह रहे हैं कि भाई लोग गलत मत करो, यहां पे डी होगा। विकल्प ने कहा है सर यहां पे ऑप्शन नंबर फोर, बहुत बढ़िया विकल्प। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, आपने देखा ग्लोबल जेंडर गैप की बात की जा रही है, ये तो डेवलपमेंट से कुछ रिलेटेड लग रहा है, लगा दो डेवलपमेंट ना भैया। यहां पे कौन निकालता है? वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम। 2021 में इंडिया की रैंक कौन सी रही है वो फटाफट से बता देंगे आप।
140 रही है, एबी डिविलियर्स ने बता दिया, बहुत बढ़िया। हमने ये कैसे बात की थी हंसते हंसते कि हमारे यहां तो जो लड़कियां हों या लड़के हों बहुत अच्छे तरीके से तैयारी करते हैं और कंधे से कंधा मिला के काम करते हैं, तो गैप वाली बात कहां है, हम इतने पीछे क्यों हैं? इसको हम फटाफट से करेंगे, कुछ सालों में इसको खत्म कर देंगे। हाँ चलिए आगे निकलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। The estimate of national income India is prepared by, Bharat में राष्ट्रीय आय के अनुमान किसके द्वारा तैयार किया जाता है? Planning commission, reserve bank of India, finance minister, central statistical organisation. बताएंगे फटाफट से बताएंगे। सी ऑप्शन अफसाना कह रही है सर हंड्रेड परसेंट सी, मतलब फाइनेंस मिनिस्ट्री के साथ जा रहे हैं। यहाँ पे डी डी आ रहा है, शैलेश, रिम्पा, अफसाना, दीदी, प्रीति, सिविल, शुभांगी, अंशुल, राजेश। आय हाय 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 हाय, मजा आ गया, मजा आ गया भैया। सारे लोग भैया इस क्वेश्चन को मिलके लोगों ने तीर मारा है, मैं तो पता भी नहीं कितने यहाँ पे तीर गए होंगे, लेकिन फिर भी मैं लिख देता हूं एन की पावर इंफिनिटी, मतलब इन नहीं, इन एन की पावर इंफिनिटी नहीं लिखेंगे हम, यहां लिखेंगे टेन की पावर इंफिनिटी या हंड्रेड की पावर इंफिनिटी। भाई किसी ने नहीं छोड़ा है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है the apex body for formulating plans and coordinating research work in agriculture and allied field is. कृषि और सहयोगी क्षेत्रों में योजना के प्रतिपादन और अनुसंधान कार्य के संवत के लिए शीर्ष निकाय है। भैया इसको तो कोई नहीं छोड़ेगा, इसी एग्जाम की तो तैयारी कर रहे थे क्या? Indian council of agriculture research, regional rural bank, state trading और national bank of agriculture and rural. कुछ लोगों ने कहा है ऑप्शन नंबर डी, कुछ लोग कह रहे हैं आईसीआर। भैया कंफ्यूजन हो गए यहाँ पे। यहां पे देखिए, यहां पे करेक्ट आंसर होगा आईसीआर। बहुत से लोगों ने इसको क्यों किया है मैं वो भी बता दूंगा अभी, क्योंकि इन्होंने पढ़ा था फाइ, फाइनेंशियल एग्रीकल्चरल वाला पार्ट, तो वहां पे फाइनेंशियल वाला जो पार्ट आता है वो देता है नाबार्ड, लेकिन यहां पे फॉर्मुलेटिंग प्लान्स की बात की जा रही है एंड कोऑर्डिनेटिंग रिसर्च की। आईसीआर यही तो करता है भैया, क्यों भूल रहे हो? Yes Manisha very good, Virat very good, Priya very good. अगर सही है मतलब आप सही पाथ पर हो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है the ministry of agricultural and farmers welfare consist of. कृषि और देखिए मैंने कहा था कि आपके पास आईसीएआर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आएंगे स्पेसिफिकली वो आ गए हैं पिछले क्वेश्चन से। कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय शामिल है, department of agricultural research education, department of agriculture corporation and farmers welfare, department of agriculture research and education and department of fertiliser, department of fertiliser and department of chemical and petrochemical, department of agriculture corporation of farmer welfare and department of chemical. भैया इसको तो एलिमिनेट आप कर दोगे, एक मिनट में एलिमिनेट कर दोगे इसको। आर्मी लवर कह रहे हैं स्किप, प्रतीक्षा अच्छा स्किप कर रही हैं।
इस क्वेश्चन को ना आप एलिमिनेट बड़े आसानी से कर सकते हो। कैसे कर सकते हो मैं बताता हूं। किसकी बात कर रहा है? एग्रीकल्चरल एंड फार्मर्स वेलफेयर की। तो पेट्रोकेमिकल कैसे आ गया? फोर्थ ऑप्शन में पेट्रोकेमिकल दे दिया इन्होंने, भैया फोर्थ ऑप्शन को मार दो। थर्ड ऑप्शन में भी पेट्रोकेमिकल दे रखा है, भैया फार्मर्स के लिए कोई काम का नहीं, इसको भी हटा दो। अब बचते हैं दो ऑप्शन, क्या हो गया? फिफ्टी फिफ्टी। भैया डी वालों यहां पे जो करेक्ट होगा वो होगा, देखिए सांप ने डसा है, करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर वन। ठीक है, क्या होगा? Department of agricultural research and education, department of education corporation and farmers welfare. सीधा सीधा आंसर एग्रीकल्चरल रिसर्च का ये आ गया, फार्मर्स वेलफेयर के लिए department of farmers welfare and corporation आ गया। हाँ ए करेक्ट है पप्पी, बहुत बढ़िया, कुमकुम वेरी गुड। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे, लेकिन एक बार फटाफट से लाइक करेंगे सारे के सारे लोग और शेयर कर देंगे, क्योंकि आपको अगर मजा नहीं आ रहा है तो आप मत करिए बिल्कुल भी, लेकिन मजा आ रहा है तो शेयर जरूर करिएगा। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। In which year Indian Council of Agricultural Research Institute was established in India? Bharat में भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान परिषद की स्थापना किस वर्ष हुई थी? आईसीएआर की बताइए भैया, एस्टेब्लिश्ड कब हुआ? ये क्वेश्चन पूछ लिया। 1919, 1929, 1939 और 49। यहां पे लोग कह रहे हैं 1939, कुछ तो कंफ्यूजन है लोगों को। 1919 एबी डिविलियर्स ने कहा है। अभी तक हमने पढ़ा था कि आईसीएआर का रीऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, लेकिन यहां पे एस्टेब्लिशमेंट पूछ लिया। रीऑर्गेनाइजेशन उन्नीस सौ बासठ के समय में था, लेकिन यहां पर एबी डिविलियर्स बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। यहां पर प्रसन्नजीत आप बिल्कुल सही हैं, उन्नीस सौ उनतीस सही होगा। सांप भैया कितनों को काटा है आपने बताइए? बहुत से लोगों को काटा है, क्योंकि यहां पे करेक्ट लोग उन्नीस सौ उन्नीस कह रहे थे, कुछ उन्नीस सौ उनतालीस कह रहे थे। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर। ओए होए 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 भाई, यहां पे तो होती है अपनी क्लास समाप्त। तो देखिए गाइस, मॉक टेस्ट लगाइए। क्यों? क्योंकि जब तक आप नदी में नहीं उतरेंगे तब तक आपको पता नहीं चलेगा, क्योंकि स्विमिंग पूल में तो हर कोई नहा लेता है। एक बार नदी में उतर कर तो देखिए कि पानी का बहाव और गहराई कितनी है। तो मतलब एग्जाम की तैयारी करनी है तो मॉक टेस्ट लगाइए, क्योंकि मैंने लोगों को देखा है क्या करते हैं वो, हार्ड वर्क करते हैं। क्या करते हैं? हार्ड वर्क, मतलब दिन भर में छह से दस घंटे पढ़ाई। लेकिन क्या आपने स्मार्ट किया, स्मार्ट वर्क? भैया आज हार्ड वर्क की नहीं, आज स्मार्ट वर्क की जरूरत है। ऑनलाइन एग्जाम चल रहे हैं, क्या आपने उस एग्जाम को फील किया? आपने क्या निगेटिव और पॉजिटिव मार्क्स में आंसर दिए? नहीं दिए हैं तो मॉक टेस्ट लगाइए, क्योंकि गाना है हनी सिंह भैया का, चार टेस्ट मॉक का काम मेरा रोज का, ना मुझको कोई रोके ना किसी ने टोका। ठीक है, तो और पीडीएफ के लिए आपको टेलीग्राम चैनल पे जुड़ना है, गौरव Maurya sir testbook, आपको सारी की सारी यहां पर क्या मिल जाएंगी, पीडीएफ मिल जाएंगी। ठीक है दोस्तों, इसी तरह से आप पढ़ाई करते रहिए। कई लोग कंफ्यूज हो रहे हैं कि सर पोस्टपोन हो गया है पेपर, लेकिन मैं दोस्तों आपसे ये कहता हूं, अगर आप दो महीने से पढ़ रहे हो या तीन महीने से पढ़ रहे हो, अगर आज आप रुक जाओगे तो फिर आप जीरो पे पहुंच जाओगे। रुकना मत, क्योंकि ये आज नहीं तो कल तो पेपर होना ही है, सिलेक्शन लेना है। अगर ये पढ़ते रहे तो आप सच में सिलेक्ट हो जाओगे। चलिए अब मैं आपका दोस्त गौरव आपसे अलविदा लेता हूं। कल फिर से इसी समय मिलेंगे एक नए युद्ध के साथ, एक नई रणनीति के साथ, जहां पर हम क्वेश्चन को धाराशाही कर देंगे। आपका दोस्त गौरव आपसे अलविदा लेता है। जय हिंद, जय भारत।